दुनिया भर के 200 से ज़्यादा देश इस वक्त कोरोना की चपेट में हैं। कई देशों में इसका वैक्सीन बनाने के प्रयास किए जा रहे हैं। हाल ही में रूस ने कोरोना वायरस वैक्सीन बनाने में सफलता पा ली थी और राष्ट्रपति पुतिन की बेटी को ही इसका पहला डोज दिया गया था। अपने बनाए गए वैक्सीन का रूस ने रजिस्ट्रेशन भी करा लिया है, लेकिन अब वैक्सीन पर तमाम तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन भी वैक्सीन के सुरक्षित होने को लेकर सवाल उठा रहा है। वहीं कई अन्य देश रूस के वैक्सीन का विरोध करते नजर आ रहे हैं। गौरतलब है कि कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक फाइव को गामालिया रिसर्च इंस्टीट्यूट ने तैयार किया है। वहीं दूसरी ओर रूस का टीका WHO की नो वैक्सीन की सूची में शामिल नहीं है, जो तीसरे चरण में पहुंच गए हैं। WHO की सूची में वो वैक्सीन शामिल है जो परीक्षण के उन्नत चरणों में पहुंच चुके हैं और रूस के वैक्सीन को WHO सुरक्षित नहीं मानता। खबर सामने आई है कि रूसी कोरोना वैक्सीन स्पुतनिक फाइव को लेकर किए गए परीक्षण में मेडिकल एथिक्स के उल्लंघन का आरोप लगाते हुए देश के टॉप डॉक्टर ने इस्तीफा दे दिया। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार डॉक्टर Alexander Chucalin ने Russian हेल्थ मिनिस्ट्री के एथिक्स काउंसिल से इस्तीफा दे दिया। उन्होंने आरोप लगाया कि वैक्सीन बनाने में मेडिकल एथिक्स का गंभीर उल्लंघन हुआ है। बता दें कि एलेक्जेंडर रूस में सांस की बीमारियों के टॉप डॉक्टर्स में शामिल है। उन्होंने गामालिया रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर प्रोफेसर अलेक्जेंडर गिन्सबर्ग और सर्गेई बोरिसेविक पर इस पूरे मामले में गाइडलाइंस की अनदेखी का आरोप लगाया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.